नमो नारायण मित्रों, मैं राहुलेश्वर, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाग्य मंथन में। आज हम अंक ज्योतिष 2024 में मूलांक सात के बारे में बात करेंगे। आपका जन्म यदि किसी भी महीने की सात, सोलह या पच्चीस तारीख को हुआ है तो आपका जन्म मूलांक सात है। सात अंक के ऊपर केतु ग्रह का आधिपत्य आता है। सात अंक में जन्म लेने वाले लोगों में खेल एवं प्रतियोगिताओं को लेकर विशेष रुचि रहती है। इन लोगों का शरीर मजबूत होता है। यह लोग बुद्धि से ज्यादा दिल की बातों को सुनने में यकीन रखते हैं। संकीर्ण विचारधारा इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं होती। यह एक रहस्यमयी अंक है जो कि अपने अंदर चल रहे मनोभावों को कभी प्रकट नहीं होने देते। मन की बात मन में रखने के कारण यह कभी-कभी बहुत बेचैन और चिड़चिड़े भी हो जाते हैं। शांतिदायक और प्राकृतिक स्थल इन्हें अच्छे लगते हैं और ऐसी जगहों की अकेले यात्रा करने के लिए यह सदैव ललायित रहते हैं। सात अंक में जन्म लेने वाले व्यक्ति का भविष्य व व्यवहार उसके चारों तरफ के वातावरण पर भी काफी कुछ निर्भर करता है। जैसी चीजें यह देखते हैं उनमें जल्दी ही लिप्त भी हो जाते हैं। वर्ष 2024 को जोड़ लें तो आठ अंक प्राप्त होता है। आठ अंक पर शनि का आधिपत्य आता है। इसीलिए अंकशास्त्र के अनुसार वर्ष 2024 पर शनि ग्रह का आधिपत्य बन रहा है। आठ अंक की शक्ति इस वर्ष सभी अंकों को प्रभावित करेगी और अपने अनुसार फल देने के लिए बाध्य भी करेगी। आठ अंक शनि ग्रह का है और सात अंक केतु ग्रह का है। यह दोनों ग्रह मित्रों की श्रेणी में आते हैं, लेकिन फिर भी इनका योग होने पर चांडाल दोष बनता है। इसलिए वर्ष 2024 का प्रभाव सात अंक वालों के लिए मिला जुला फल देने वाला साबित होगा। चलिए बात करते हैं आर्थिक क्षेत्र के बारे में। आर्थिक दृष्टिकोण से वर्ष 2024 में धन आगम की स्थिति तो सामान्य रहेगी, लेकिन आपके द्वारा फिजूल खर्ची इस साल परेशानी का कारण बन सकती है। इस समय आपको अनावश्यक चीजें खरीदने से बचना चाहिए। किसी भी व्यक्ति को धन उधार देने से बचें। इस समय शेयर मार्केट और जोखिम भरे प्रस्तावों पर धन निवेश करने से बचें। 20 जून से 20 जुलाई के बीच कोई बड़ा धन लाभ होने के सुंदर योग बनेंगे। करियर और व्यवसाय। नौकरी पेशा लोगों के लिए वर्ष 2024 कड़ी मेहनत करवाने वाला साबित होगा। कार्यस्थल पर आपका प्रदर्शन अच्छा रहेगा, लेकिन फिर भी आप आकर्षण के केंद्र नहीं रहेंगे। उच्चाधिकारियों के रवैये से असंतुष्ट रहेंगे, जिसके चलते नौकरी बदलने की इच्छा भी मन में बनी रहेगी। जून और जुलाई का महीना कुछ राहत देने वाला साबित होगा। व्यवसाय करने वालों के लिए भी समय सामान्य रहेगा। इस समय कुछ बड़ा करने के चक्कर में जो अर्जित किया है उसका नुकसान ना कर देना। धीमी गति इस समय सर्वोत्तम है। जल्दीबाजी से बचें। किसी पर भी आंखें बंद कर विश्वास करने से बचें।
पारिवारिक संबंध, इस वर्ष आप परिवार को समय देने का प्रयास करेंगे, जिसके कारण परिवार के लोग आपसे प्रसन्न रहेंगे। इस वर्ष आपके अंदर परिवार को लेकर कई सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेंगे। आप परिवार के महत्व को समझेंगे। परिवार में विवाह एवं नन्हे मुन्ने मेहमान के आने के योग बनेंगे, जिससे सभी प्रसन्न रहेंगे। कुल मिलाकर समय अच्छा रहेगा। किसी तीर्थ पर परिवार के साथ जाने का शुभ योग भी बनेगा। अब बात करेंगे स्वास्थ्य की। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से वर्ष 2024 परेशान करने वाला साबित हो सकता है। वर्ष की शुरुआत से पाचन क्रिया प्रभावित रहेगी। मौसमी बीमारियां भी इस वर्ष आपके ऊपर ज्यादा प्रभाव करेंगी। नसों और हड्डियों से संबंधित समस्याएं भी परेशान करेंगी। खान पान का विशेष ध्यान रखें और नियमित रूप से व्यायाम करें। अब बात करेंगे जीवन साथी के बारे में। यह वर्ष जीवन साथी के साथ अच्छा गुजरेगा। आपके द्वारा जीवन साथी को प्रसन्न रखने के सारे प्रयास सफल रहेंगे। जून और जुलाई महीने में पार्टनर के साथ यात्रा के योग भी बनेंगे, जिससे आपके मन में भी प्रसन्नता बनी रहेगी। प्रेम संबंध, प्रेम संबंधों के दृष्टिकोण से यह वर्ष परेशान करने वाला और खिन्नता बढ़ाने वाला साबित होगा। आप बार-बार अपनी तरफ से सब कुछ सामान्य करने का प्रयास करेंगे, लेकिन फिर भी परिणाम आपकी परेशानियों का कारण बने रहेंगे। शिक्षा, विद्यार्थी वर्ग को इस वर्ष आलस्य से बचकर रहना चाहिए। आपको सफल होने के लिए इस समय ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। गलत संगत से बचें। इस समय उन लोगों का साथ करें जो शिक्षा को लेकर आत्मकेंद्रित हैं। अब बात करेंगे उपायों की। पहला उपाय, प्रथम पूजनीय भगवान गणेश को बुधवार के दिन दुर्वा और लड्डुओं का भोग लगाएं। उनसे जीवन में आने वाले विघ्नों को दूर करने की प्रार्थना करें। उपाय नंबर दो, 2024 में शनिदेव की कृपा आपके ऊपर बनी रहे, इसके लिए शनिवार के दिन शनि मंदिर जरूर जाएं और वहां जरूरतमंद लोगों को यथाशक्ति दान पुण्य करें। उपाय नंबर तीन, केतु का प्रभाव शुभ रहे, इसके लिए काले कुत्ते को नियमित रूप से रोटी खिलाएं। उपाय नंबर चार, काले तिल एवं कंबल का सूर्यास्त के पश्चात गरीब लोगों में दान करें। वर्ष 2024 आपके लिए हर तरीके से शुभ रहे। इसी के साथ आपसे आज्ञा चाहते हैं, आपका जीवन शुभ व मंगलमय हो। नमो नारायण।